Hello everybody, welcome to Shreshth classes. I hope you are doing well and uh, आप लोगों को सोम का लेक्चर नंबर वन बहुत अच्छे से समझ आया होगा और आप लोगों ने खूब अच्छे से एंजॉय किया होगा। सो लेडीज एंड जेंटलमैन, आज मैं निखिल गोयल आप सभी के लिए सोम का बहुत uh, अच्छा सेशन लेकर आया हूं, जिस पर्टिकुलर सेशन में आप सभी को प्रॉपर्टीज ऑफ मेटल से रूबरू कराऊंगा और उसके बाद कुछ क्वेश्चन प्रैक्टिस करेंगे ताकि आप लोगों के कंसेप्ट बहुत अच्छे से स्ट्रांग हो सके और आप अपनी पढ़ाई पे चार चांद लगा सके। ठीक है, तो सबसे पहले तो बात आती है कि मैंने जो आप लोगों को इससे पहले वाले सेशन में पढ़ाया था, मैं ये इंश्योर करना चाहता हूं आप सभी से कि आप लोगों ने वो अच्छे से समझा होगा। इससे पहले वाले सेशन में हम लोगों ने क्या-क्या पढ़ लिया था, दो मिनट उसका रिवीजन कर लेते हैं ताकि वो चीजें आपको याद आ जाएंगी और आज के सेशन को आप रिलेट कर पाएंगे। क्योंकि आज का जो सेशन है ना, उसमें जितना ज्यादा आप खुद से सोचोगे उतना ज्यादा कंसेप्ट बूस्टअप होते रहेंगे। बस सिंपल सी बात है। कल मैंने आप लोगों को एक टर्म से अच्छे से रूबरू कराया था जिसका नाम आता है इलास्टिसिटी। आई होप सो कि आप लोगों को इलास्टिसिटी अच्छे से समझ आई होगी। थोड़ी बहुत मैं आज भी बताने वाला हूं इसके बारे में आपको। फिर कल के लेक्चर में मैंने आप लोगों को एक टर्म अच्छे से बताने का कोशिश किया था जिसको कहते हैं स्ट्रेस स्ट्रेन, और एक और टर्म मैंने आपके साथ डिस्कस करा था बहुत शॉर्ट ड्यूरेशन ऑफ टाइम में जिसको कहा गया था इलास्टिक मॉडुलस। इन सभी टर्म्स के बाद मैंने आप लोगों के साथ स्ट्रेस और स्ट्रेन कर्व भी डिस्कस करा था। stress strain curve मैंने आपके साथ डिस्कस किया था, जिस पर्टिकुलर कर्व में आप सभी को माइल्ड स्टील के लिए चीजें पढ़ाई गई थी, जिस पर्टिकुलर कर्व में आप सभी को माइल्ड स्टील के लिए चीजें पढ़ाई गई थी। आई होप सो जितने भी पॉइंट्स मैंने आप लोगों को कल के लेक्चर में बताए थे वो सारे पॉइंट आपको समझ आए होंगे, क्योंकि उन पॉइंट्स के बिहाफ पर आपके कई कंसेप्ट निकल कर आते हैं और एग्जाम में क्वेश्चन आते हैं। हाँ, तो अभी ना उन पॉइंट्स को जरा देखते हैं। इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या था? पहला पॉइंट जो नाम आपको याद रखना है जेई के रिगार्डिंग, वो है प्रोपोर्शनैलिटी लिमिट। तो प्रोपोर्शनैलिटी लिमिट क्या था आपको पता होना चाहिए। और दूसरा आता है इलास्टिक लिमिट। बेसिकली अगर मैं डिफाइन करना चाहूं तो इलास्टिक लिमिट दो तरीके से होती थी, एक होती थी लीनियर और एक होती थी नॉन लीनियर। तो लीनियर इलास्टिक लिमिट ही प्रोपोर्शनैलिटी की लिमिट के नाम से जानी जाती थी और नॉन लीनियर प्रोपोर्शनैलिटी लिमिट में नहीं आता था। इसके बाद मैंने आपके साथ डिस्कस करा था एक और point, that is called yield point. Yield point में मैंने आप लोगों को यह बता दिया था कि कितने परसेंट स्ट्रेन से कितने परसेंट स्ट्रेन तक आपका मटेरियल खिंच जाता है। मुझे उम्मीद है याद होगा।
कितना था? 0.12% से लेकर 1.4% स्ट्रेन तक आपका मटेरियल जो है वो इलोंगेट हो जाता है यील्डिंग पॉइंट के लिए। देन उसके बाद we have discussed about one word that is known to be a strain hardening. I hope so आपको स्ट्रेन हार्डनिंग अच्छे से समझ आ गई होगी। हम लोगों ने स्ट्रेन हार्डनिंग भी डिस्कस करी थी। Fifth one ultimate point, ultimate stress point हम लोगों ने अच्छे से देखा था। और sixth one that is known to be as fracture point. Okay, ultimate point पे स्ट्रेस कितना आ जाता है बॉडी के अंदर? अल्टीमेट पॉइंट पे जो स्ट्रेन आता है वो 20% होता है माइल्ड स्टील के लिए, और जो फ्रैक्चर पॉइंट पे स्ट्रेन आता है वो 25% होता है माइल्ड स्टील के लिए। ये आपको याद रखना है। क्यों सिर्फ माइल्ड स्टील की बातें करनी है? क्योंकि मैंने कल भी आपको बताया था, एज सच मुझे नहीं पता इसका रीजन क्या है, लेकिन Civil Engineering और मैकेनिकल इंजीनियरिंग के लिए कॉमन सब्जेक्ट है ये, और कॉमन सब्जेक्ट है ना, दोनों में स्टील बहुत यूज होता है। मैकेनिकल वाले मशीन बनाते हैं, Civil वाले सरिया बनाते हैं, तो दोनों में ही बहुत अच्छे से यूज होता है, इसीलिए शायद स्टील को बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंस दे रखी है। ठीक है, अब इसके बाद मेरी बात आती है, गुड इवनिंग, अल्टीमेट पॉइंट के बाद फ्रैक्चर पॉइंट तक आप लोगों का एक और फिनोमिना बीच में आता है जिसको हम लोग नाम देते हैं नेकिंग। अल्टीमेट पॉइंट से लेकर फ्रैक्चर पॉइंट के बीच में एक और फिनोमिना होता है जिसको हम लोग नाम देते हैं नेकिंग। अभी नेकिंग क्या होता है? नेकिंग आप लोगों का होता है डिक्रीमेंट इन एरिया। जब आपके क्रॉस सेक्शनल एरिया में कमी आती है उसको कहते हैं नेकिंग। जैसे मैं समझाता हूं, च्युइंगम खाते हैं ना, च्युइंगम खाने के बाद निकाल के कभी उसको खींचा है? जैसे जैसे आप च्युइंगम को खींचते चले जाते हैं वैसे वैसे आपकी च्युइंगम का क्रॉस सेक्शनल एरिया पतला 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 होता रहता है। तो वो क्या है? एलोंगेशन के साथ जब एरिया डिक्रीज होता है उसी प्रोसेस को नेकिंग का नाम दिया जाता है। ठीक है, ये गला है ना, गले का एरिया देखो कितना पतला है, मुंह चौड़ा, छाती चौड़ी, गले का एरिया पतला, तो वो नेकिंग कहलाता है। नेक कहते हैं ना गले को, नेक। आगे मेरी बात आती है यहां से कि इस पर्टिकुलर फिनोमेना के बाद दो शब्द आपके साथ डिस्कस और ज्यादा अच्छे से करना चाहूंगा, वो बहुत इंपॉर्टेंट है, फिर उसके बाद आगे बढ़ूंगा। अभी कल मैंने एक टर्म आपको पढ़ाई थी, एक होता है इलास्टिक, एक होता है प्लास्टिक। इलास्टिक का मतलब क्या होता है? जो ओरिजिनल पोजीशन को रिगेन कर सकता है। प्लास्टिक का मतलब क्या होता है? जो परमानेंटली डिफॉर्म हो जाता है, जो परमानेंट डिफॉर्म हो जाता है। ये आपको पता है, जैसे रबड़ है, इलास्टिक है, हम खींचते हैं वापस आ जाती है, तो एक पर्टिकुलर स्टेट तक इलास्टिक रहती है। ऐसे ही बहुत सारी ऐसी चीजें हैं, जैसे लकड़ी है, लकड़ी वापस थोड़ी आती है, लकड़ी को तोड़ो तो वो टूट जाती है, तो लकड़ी क्या हुई? प्लास्टिक। इन्हीं दो चीजों से मिलकर आपके पास एक टर्म आती है, that is known to be as elastic strain and plastic strain. अब मैं आपको यह समझाना चाहता हूं और बेसिकली आपसे क्वेश्चन भी पुटअप किया जा सकता है ये elastic strain and plastic strain. देखो नाम आपको सब सजेस्ट कर रहे हैं, नाम आपको सजेस्ट कर रहे हैं दोनों चीजें। इलास्टिक स्ट्रेन होता क्या है? The strain which can come to its original position, और आई विल से दैट वो स्ट्रेन जो इलास्टिक लिमिट के अंदर है, strain within the elastic limit, आपके इलास्टिक लिमिट के अंदर जो स्ट्रेन आ रहा है वो इलास्टिक स्ट्रेन है। अब इलास्टिक लिमिट कौन सी? लीनियर भी हो सकती है, नॉन लीनियर भी हो सकती है, कोई भी इलास्टिक लिमिट हो सकती है। लेकिन प्लास्टिक लिमिट की मैं बात करूं तो I will define it by one word only, strain after elastic limit. ध्यान देना, strain after elastic limit, that is known to be as what? Plastic strain. अच्छा, अगर याद हो तो इलास्टिक और प्लास्टिक का मतलब मेरे को समझ में आ गया, लेकिन इन दोनों को बीच में डिफरेंशिएट करने वाले पॉइंट को क्या कहते हैं? अगर ग्राफ तुम लोगों को याद हो ना, तो ग्राफ में मैंने तुम लोगों को समझाया था कि इलास्टिक स्ट्रेन के बाद परमानेंट डिफॉर्मेशन किस पॉइंट से शुरू होती है। अगर तुम लोगों को याद हो तो उसको कहते हैं यील्डिंग पॉइंट। हाँ, तो मैं कह सकता हूं इलास्टिक स्ट्रेन क्या हुआ, I will define it as वो स्ट्रेन जो यील्डिंग पॉइंट से पहले आता है, बिफोर यील्डिंग पॉइंट, क्योंकि यील्डिंग पॉइंट से ही आप लोगों की परमानेंट डिफॉर्मेशन स्टार्ट होती है। यील्डिंग पॉइंट से ही आप लोगों का प्लास्टिक रीजन शुरू होता है। ठीक है, आई विल से कि आप लोगों का प्लास्टिक स्ट्रेन क्या होगा, जो आपका आफ्टर यील्डिंग पॉइंट चल रहा होगा। आपको ये बातें समझ में आ रही है? और अगर ये पर्टिकुलर चीज समझ में आ गई तो एक बार थम्स अप करो, क्योंकि मुबारक हो, एक नंबर का क्वेश्चन आपका पक्का हो गया। इंपॉर्टेंट है, बच्चों को पता नहीं होती, और अगर तुम्हारे एग्जाम में आ गया तो खुशनसीबी तुम्हारी कि तुमको पता था। जल्दी थम्स अप करो, समझ आ गया जल्दी से। Are you getting it ladies and gentleman?
ओके, आगे चलते हैं। आज क्या क्या पढ़ाने वाला हूं ये मैंने आपको कल बता दिया था, अब इसी के साथ देखना आज मैं आप लोगों को पढ़ाने वाला हूं कुछ प्रॉपर्टीज ऑफ मेटल के बारे में। बहुत सारी अच्छी अच्छी प्रॉपर्टीज मुझे मेटल्स के रिगार्डिंग देखने को मिलती हैं, आपको पता भी होगा क्योंकि टेंथ इलेवेंथ ट्वेल्थ पढ़ते ही आ रहे हो कहीं ना कहीं केमिस्ट्री और साइंस में। तो भाई सबसे पहली मेरे पास जो बहुत अच्छी प्रॉपर्टीज आती है मेटल की, that is known to be as it is ductile. हम लोगों को प्रॉपर्टीज के बारे में देखना है। डक्टिलिटी एक प्रॉपर्टी आती है आपके मेटल की। डक्टिलिटी का मतलब क्या होता है मैं तो नाम से समझूंगा, बाकी चीजें आपको समझ में आ जाएंगी। डक्टिलिटी मतलब मैं एक ही चीज जानता हूं, इलोंगेशन। आपका कोई भी मटेरियल जब लंबा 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 होता चला जाता है तो वो डक्टाइल होता है। समझ के चलना, रटना मत। आज से पहले तुमने हो सकता है खुद भी पढ़ा हो, आज से पहले हो सकता है यूट्यूब पे देखा हो, आज से पहले हो सकता है तुमने पेपर भी दिया हो इसके रिगार्डिंग और वो क्वेश्चन ठीक कर लिया हो। लेकिन आज जो पढ़ोगे ना, तुम सोचना जो मैं बोलूंगा, फिर उसके बाद जिंदगी में पता नहीं तुम कहां से क्या रिलेट कर दोगे और वो सीख जाओगे। इसीलिए आज जो पढ़ोगे वो थोड़ा यूनिक होगा पक्का। फर्स्ट ऑफ ऑल मैंने तुम्हें एक शब्द बोला डक्टिलिटी। डक्टिलिटी का मतलब क्या है? एलोंगेशन। आपको पता है जैसे आप सरिये को खींचते हो तो सरिया खींच जाता है, लोहा खींचता है। जब बहुत ज्यादा मशीन के पावर में आके अगर फोर्स लगाया जाए तो लोहा खींच जाता है। चलो और आसानी से च्युइंगम खींचते हैं तो खींच जाती है, है ना। लकड़ी खींचते हैं तो नहीं खींचती भाई। शीशा, शीशा हो या दिल हो टूट जाता है, है? तो खींचते हैं तो खींचता नहीं है। तो वो मटेरियल जो फोर्स लगाने पर इलोंगेट हो सकता है वो डक्टाइल होता है। मेरी बात समझ में आई आप लोगों को? और उसकी उस प्रॉपर्टी को डक्टिलिटी का नाम दिया जाता है। अभी तो डेफिनेशन पढ़ लेते हैं। ज्यादातर मटेरियल आपके आसपास जैसे कि एल्यूमिनियम हो गया, गोल्ड हो गया, सिल्वर हो गया, स्टील हो गया और आयरन हो गया, बहुत सारी चीजें आपके पास ऐसी हैं जो डक्टिल है, यानी जो आराम से खिंच जाती हैं वो डक्टाइल होता है। अच्छा, ट्रेडिशनली इसको थोड़ा सा डेफिनेशन के हिसाब से डिफाइन किया गया, वो भी अभी समझाऊंगा। पहली बात तो आपके दिमाग में क्या आया, यार जो चीज खिंच जाती है वापस थोड़ी आती है, जो चीज खिंच जाती है वापस नहीं आ रही वो। सर ऐसा तो नहीं है, वापस तो आती है। मैंने कहा चलो एग्जाम्पल दो। आपने सामने से खड़े होकर कहा सर इलास्टिक, वो पजामे में डालने वाला इलास्टिक होता है ना सर, इलास्टिक को मैं खींचता हूं ना तो खिंच तो जाता है लेकिन वापस आ जाता है।
अरे यार बड़ा दिमाग लगा दिया। और मैंने कहा, दूसरे बच्चे ने खड़े होके कहा सर इसका मतलब दो तरह के मटेरियल आ गए, ये पता नहीं था तुमको, ध्यान नहीं दिया होगा कभी। सर दो तरह के मटेरियल आ गए। मैंने कहा कौन से? तुमने फट कह दिया सर एक मटेरियल ऐसा है जिसको खींचने पे वापस नहीं आ रहा, दूसरा मटेरियल ऐसा है जिसको खींचने पे खींच तो रहा है, अब खींच रहा है, लंबाई बढ़ रही है, तो इसका मतलब डक्टाइल तो हो गया ना वो, लेकिन वो वापस भी आ गया। अब क्वेश्चन अराइज क्या हुआ दिमाग के अंदर? क्वेश्चन अराइज ये हुआ भाई डक्टाइल कौन सा है इनमें से, इलास्टिक डक्टाइल है, लोहा डक्टाइल है, या दोनों डक्टाइल है? तो यहां पर कंफ्यूजन हुई, कंफ्यूजन हुई और कंफ्यूजन के बाद एक चीज समझ में आई। एक बात हमेशा याद रखना जो मैं कह रहा हूं, मैंने पहले बोला कि आज तुम लोगों को कुछ नया तरीका आएगा। क्या बोला कि डक्टिलिटी हो तो ये कौन से वाली एलोंगेशन को ध्यान में रखता है? परमानेंट एलोंगेशन। एक बात याद रखना, डक्टिलिटी कौन से वाली एलोंगेशन को ध्यान में रखता है? परमानेंट एलोंगेशन को ध्यान में रखता है। यानी सर मैंने जो पजामे के नाड़े को खींचा था वो इलास्टिक वापस आ गया था, वो डक्टाइल नहीं होता, वो डक्टाइल थोड़ी है। डक्टाइल का मतलब क्या हुआ? जो खींच जाए, जो खींच जाए। अच्छा, जो खींच जाए, परमानेंटली खींच जाए, वापस नहीं आए। तो सर ऐसे तो बहुत सारे मटेरियल है ना, है जो खींच जाते हैं। अब यहां पे क्या हुआ कि एक लिमिट फिक्स कर दी कि कितने खिंचाव के बाद, ये तो समझ आ गया ना, परमानेंटली खिंचाव देखना है, वो सब नहीं, मतलब धोखेबाजी का सीन नहीं है, खींच रहा है तो परमानेंटली खींचेगा। तो कितने परसेंट खिंचाव तुमको शो करना चाहिए वो इंपॉर्टेंट है जेई के लिए। तो मैं क्या लिख रहा हूं, मैंने कहा भाई डक्टिलिटी परमानेंट खिंचाव होता है, यानी मैंने इसको कहा है ये कैसा जोन आने वाला है सर, प्लास्टिक स्ट्रेन परमानेंट है ना, परमानेंट का मतलब प्लास्टिक स्ट्रेन। तो प्लास्टिक स्ट्रेन कितना होना चाहिए, याद रखना पांच परसेंट से ज्यादा। अगर किसी भी मटेरियल का प्लास्टिक स्ट्रेन, यील्डिंग पॉइंट के बाद के स्ट्रेन की बात कर रहा हूं मैं, वो पांच परसेंट से ज्यादा है तो याद रखेंगे कि आपका वो मटेरियल डक्टाइल मटेरियल की कैटेगरी में आ जाता है। ठीक है, अब सुनो मैं क्या कह रहा हूं। मैंने कहा क्या मैं ऐसा लिख सकता हूं मेरे प्यारे बच्चे, इसको पेपर में ऐसे नहीं पूछते कभी, पहले डेफिनेशन पढ़ते हैं फिर आऊंगा आगे। The property which can be, uh, which by which a material can be stretched, basic सी बातें हैं। The material having post elastic strain, अरे क्या है ये, इलास्टिक स्ट्रेन के बाद, पोस्ट का मतलब बाद होता है। कौन सा स्ट्रेन होता है ये, आपने ही कहा प्लास्टिक स्ट्रेन होता है ना। पोस्ट इलास्टिक स्ट्रेन का मतलब प्लास्टिक स्ट्रेन, और क्यों मैंने समझाया, वो पांच परसेंट से ज्यादा होना चाहिए तो वो डक्टाइल मटेरियल कहलाता है। एग्जाम्पल सर बहुत सारे हैं, aluminium, steel, copper, manganese, lead, nickel etcetera, gold भी लगा देना, बहुत सारे हैं।
चलो आपको इतना तो पक्का क्लियर हो गया कि भाई डक्टाइल का मतलब क्या होता है, डक्टाइल में देखा कैसे जाता है, डक्टाइल को इलोंगेशन किस तरीके से आपको देखनी है, वो चीज तो समझ में आ गई। प्रैक्टिकली सोचोगे क्या, मैंने तुमको दो मटेरियल दिए, एक मैंने दे दिया शीशा, एक मैंने दे दिया डक्टाइल लोहा। सुनना, लिखूंगा नहीं, बाद में इकट्ठी सारी चीजें लिखूंगा, ये किसी किताब में नहीं मिलेंगी, ये मैं खुद बताऊंगा। मैंने कहा शीशा हो या दिल हो, अचानक से गुलाम अली की आवाज है, टूट जाता है। ये सब आम लोगों की जिंदगी है, अपनी जिंदगी में हम टूटते ही नहीं, हम तो इंजीनियर है ना साहब। कंक्रीट और लोहे से खेलना होता है, कंक्रीट हमारी बॉडी, लोहा हमारा दिल, हम नहीं टूटते। शरीर टूट जाए, दिल नहीं टूटता हमारा कभी। आज नहीं तो कल, इसी उम्मीद के भरोसे दुनिया काट रही है, इंजीनियर तो खासकर। तो मैंने क्या बोला, मैंने कहा बताओ डक्टाइल मटेरियल में ताकत ज्यादा होगी कि कम होगी? अब जल्दी बताओ, लोहा भी है और शीशा भी है, बताओ ताकत किस में ज्यादा होगी, लोहे में ज्यादा कि शीशे में ज्यादा? अरे सर बेहतरीन, आपको समझ में आया कुछ? हाँ लोहे में, लोहे में, लोहे में ज्यादा होती है। तो मैं ऐसा लिख सकता हूं यहां पर कि जितना ज्यादा कोई भी मटेरियल डक्टाइल होगा वो उतना ज्यादा लोड को झेल सकता है। हाँ, और कॉमन सेंस लगाते हैं। मैंने कहा डक्टाइल का मतलब खींच सकता है। एक तो है जो अपने आप में सुदृढ़ खड़ा है, तेरे भाई का छप्पन इंच का सीना और मुक्का मारते ही टूट गया। एक है जो अपने आप में पहले सुदृढ़ खड़ा था, तेरे भाई का छप्पन इंच का सीना, लेकिन मुक्का मारा, मुक्का मारते ही ऐसे हो गया। तुम देखोगे जो सीधा था ना उसकी हड्डियां चरचर, और जो ऐसे हो गया उसकी हड्डियों में फिर भी थोड़ी बहुत जान बचेगी। यानी जो अपने आप को डिफॉर्म कर सकता है अंडर एप्लीकेशन ऑफ लोड, वो ज्यादा दिन तक सह सकता है, वो ज्यादा दिन तक आराम से टिक सकता है। Can I say one thing to you ladies and gentleman, अगर पसंद आई हो तो थम्स अप करिएगा, क्योंकि किताब में नहीं लिखी होती ये बातें। आपको मैंने कहा डक्टिलिटी जितनी ज्यादा होगी किसी भी मटेरियल की, उतनी ज्यादा ड्यूरेबिलिटी होगी। अरे सर हाँ होता है, ऐसा होता है। चल आगे बात आती है दूसरा प्रॉपर्टी जिसको कहते हैं ब्रिटलनेस। अच्छा, ब्रिटलनेस का अंग्रेजी मतलब सबको पता होता है, टूटना। टूटना इसका मतलब होता है। शीशा कैसे टूटता है सबको पता है, है ना। तो जरूरी नहीं है शीशा घर का टूटे, हम Civil इंजीनियर है ना, हमारी जिंदगी में तो पता नहीं शीशे किन किन रूप में टूटते, कभी दवाई की बोतलों में, कभी घर के शीशे।
अरे सर आप असली तो भूल ही गए। नहीं नहीं भूला नहीं हूं ना मैं, मतलब हर चीज यूट्यूब पे बोलनी जरूरी थोड़ी होती है, कुछ बातें दिल से दिल के संपर्क में पढ़ाई जाती हैं। <laughs> मतलब मैंने झूठ थोड़ी बोला भाई। चलो, ब्रिटलनेस क्या है? जिसकी वजह से चीजें टूट जाती हैं। अच्छा, डेफिनेशन कैसे लिखूंगा? जिसकी वजह से चीज खिंच नहीं पाती। The property due to which material और the metal can not be stretched obviously, और जल्दी टूट जाता है, है ना। अब समझना मेरी बात को। तो ये पहली डेफिनेशन क्या बोल रही है? The property due to which a material can not be stretched और फ्रैक्चर्ड इमीडिएटली, एकदम टूट जाता है। अब ये उसका उल्टा है, अगर खिंच जाए तो डक्टाइल, नहीं खींचे तो ब्रिटल, दो ही चीजें हैं बस। खिंच जाए तो डक्टाइल, नहीं खींचे तो ब्रिटल। तो उसमें क्या था? प्लास्टिक स्ट्रेन पांच परसेंट से ज्यादा था, इसमें क्या है? प्लास्टिक स्ट्रेन पांच परसेंट से कम है। हो गया। देखो दूसरे sentence, the material having post elastic strain lesser than पांच percent is called brittle material. शीशा हो या दिल हो, अबे बस यार, मैंने कहा ये गलती से हो गया, ये ब्रिटल है। इसके एग्जाम्पल बहुत आसान है, सबको पता है कंक्रीट और शीशा, लेकिन पेपर में दोनों ही नहीं पूछता। मैक्सिमम चांस जो मेरी तरफ से पेपर के लिए इंपॉर्टेंट बनते हैं वो कौन से हैं? वो हैं आप लोगों के कास्ट आयरन। कास्ट आयरन बहुत इंपॉर्टेंट बनता है क्योंकि आयरन जनरली डक्टाइल होता है, लेकिन कास्ट आयरन आयरन की एक ऐसी फॉर्म होती है जो ब्रिटल होती है, टूट जाता है, शीशे की तरह हो जाता है लोहा एकदम सफेद, वो टूट जाता है कास्ट आयरन। ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखना भाई। तो दो प्रॉपर्टी समझ में आई, क्या क्या आया? डक्टाइल का बेसिक मतलब आया, ब्रिटल का बेसिक मतलब आया। अगली प्रॉपर्टी की तरफ चलता हूं, दैट इज कॉल्ड मेलिएबिलिटी। बहुत आसान है। What do you mean by the term malleability? Malleability का मतलब क्या होगा? ए, दसवीं क्लास, नौवीं क्लास, छठी क्लास में पढ़ के आया हूं। लोहा है ना, लोहा, लोहा भी छोड़, गोल्ड, सोने को देखा है कभी तुम लोगों ने? सोना मेरे ख्याल में सबसे ज्यादा मिलिएबल है, मेरे को पक्का नहीं पता, बट सबसे ज्यादा मिलिएबल शायद सोना है। आप सोने की एक तार को गन्ने के जूस निकालने वाली मशीन में से फेरो, वो चपटी होती रहेगी, चपटी होती रहेगी, चपटी होती रहेगी, और ten raise to power minus nine metre की थिकनेस जितनी पतली होगी, यानी एक नैनोमीटर जितना पतला हो जाएगा वो। हाँ, तुम्हारे घरों में सामान वाली पॉलीथीन होती है ना, उस पॉलीथीन की थिकनेस भी माइक्रोमीटर होती है, यानी ten raise to power minus six होती है। और ये आप देखो, ये तुम लोगों का उस पॉलीथीन की थिकनेस से भी पतला हो जाता है। गोल्ड इतना पतला हो सकता है। रदरफोर्ड गोल्ड एक्सपेरिमेंट आपने सुना होगा, साइंस पढ़ते हो पेपर में आती है। उसने नैनोमीटर तक की गोल्ड फॉइल बना दी थी, इतना पतला।
आप समझो तो वो प्रॉपर्टी जिसकी वजह से आपका मटेरियल चपटा बनाया जा सकता है, हाँ चपटा बनाया जा सकता है, उसी को क्या कहते हैं? मिलिएबिलिटी। समझ में आ रही है ना? इनटू शीट। तो अभी क्या है, क्या लिखा है यहाँ पे? The property by which a metal can be converted into thin sheet by pressing it is called malleability. अगर मैकेनिकल वाले बच्चे भी इस सेशन को देखेंगे तो जेई में पूछा जा सकता है कहां कहां इसका यूज होता है। सबसे पहले आता है फोर्जिंग। फोर्जिंग मतलब होता है लोहे से पीटना, है ना। देखा होगा वो खैरात की दुकान पे लोहे का बहुत काम होता है, मारते रहते हैं, लोहे से पीटते हैं गर्म करके। दूसरा आता है हॉट रोलिंग, और तीसरा आता है गन्ने का जूस, वो भी तो मिलिएबल है। <laughs> अच्छा, मैं एक चीज लिख रहा हूं, आपको मेरे को हाँ या ना बोलना है, गलत होगा तो ना, सही होगा तो हाँ। मैंने ऐसा लिख दिया malleability is directly proportional to ductility. मेरा कहने का मतलब है जो जितना ज्यादा मिलिएबल होगा वो उतना ज्यादा डक्टाइल भी होगा। बताओ सही है कि गलत है, जल्दी से। यार राहुल मौर्य, आज मेरा दूसरा सेशन है, अभी पूरे की बात मत करो, क्योंकि मैं जब भी पूरा कहता हूं कभी पूरा कर नहीं पाता, तो इसीलिए अभी जितना पढ़ा रहा हूं उतना मस्ती में पढ़ो ना, एक भी सेशन में रटवाऊंगा नहीं, सब समझाता चले जाऊंगा। जल्दी बताओ ना, अरे यार जल्दी बताओ, एम आई राइट और नॉट? आगे चलना है मेरे को। क्या मैं ऐसा लिख सकता हूं, ductility is directly proportional to malleability? जल्दी बोलना, ए जल्दी। ओके चलो बोल दिया। एक मजे की बात बताऊं क्या? बताओ, वन लाइनर चाहिए फ्री में, इस पर्टिकुलर चैप्टर की वन लाइनर चाहिए फ्री में, दे दूंगा, डाउनलोडेबल फाइल दे दूंगा, अपने पास रख सकते हो तुम लोग। वन लाइनर चाहिए फ्री में तो एक काम करना, इस वीडियो पे हंड्रेड टारगेट पूरा करो, इस चैप्टर की फ्री वन लाइनर दूंगा, आप डाउनलोड कर सकते हो अपने मोबाइल में। आज से पहले कभी किसी ने डाउनलोड नहीं करी वन लाइनर, मैं फ्री ऑफ कॉस्ट दूंगा अगर आज के इस सेशन में हंड्रेड का टारगेट पूरा कर देते हो। सही, ठीक है, मेरे को नहीं पता, anyhow you can do that. कल भी कर दिया था आपने, मैं रात को ताज्जुब मान रहा, मैं कहा यार तुम कर कैसे देते हो? <laughs> बच्चे तो दस परसेंट ही होते हैं, लेकिन इतने कहाँ से कर देते हो तुम लोग। जो भी है, if you want free one liner in the downloadable format, print भी कर सकते हो इस पर्टिकुलर चैप्टर का, तो इस टारगेट को पूरा करो, हंड्रेड का टारगेट है और आई विल प्रोवाइड यू. ठीक है, अभी बात आती है यहाँ पर अगली प्रॉपर्टी मेरे पास बहुत अच्छी आती है जिसको मैं कहता हूं ला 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 ला, हार्डनेस। देखो हार्डनेस होता क्या, समझना, बंदा बहुत हार्ड है, बंदे को छोड़ो। मेरे पास दो चीजें हैं, आपके पास एक है लकड़ी, लकड़ी भी नहीं, एक है चूना पत्थर, स्टोन होता है ना, स्टोन, चूना पत्थर वो, और एक है तुम्हारे पास वो क्या बोलते हैं इसको, एक तो स्टोन है और एक पाउडर्ड ये ईंट है, ईंट, ब्रिक। अगर आप स्टोन को नाखूनों से रगड़ोगे तो हो सकता है कि तुम्हारे नाखून जो हैं वो तुम्हारी उंगली से अलग हो जाएं, और अगर तुम लोग अपनी ईंट को उंगली से रगड़ोगे तो शायद ईंट का ऊपर ऊपर का हिस्सा तुम्हारी उंगली के साथ चूरा बन के आ जाए। तो ये जो प्रॉपर्टी होती है ना, समझना मेरी बात को, ये जो प्रॉपर्टी होती है ना, ये प्रॉपर्टी आपके मटेरियल की कहलाई जाती है हार्डनेस। तो पत्थर वो बहुत हार्ड है यार, उसको कितना ही कर लो वो मेल्ट नहीं होता। मेरा कहने का मतलब है कन्वर्ट नहीं होता, है ना। लेकिन ईंट ये कम हार्ड है, इस पे तो नाखून मारने से ये परिवर्तन आ गया। समझ रहे हो मेरी बात को, फील करो, आपको पता लगा हार्डनेस क्या है। सेंटेंस के हिसाब से लिखी है, सुनना मेरी बात को, सेंटेंस के हिसाब से लिखी है, hardness is the resistance to scratch और एब्रेशन। एब्रेशन मतलब आपस में टकराना, या स्क्रैच का मतलब समझ रही हो ना, चीरफाड़, स्क्रैच। तो कोई भी मटेरियल अगर स्क्रैचिंग होने से बचता है तो वो हार्ड कहलाता है। अच्छा क्यों बचता है, मैं बहुत अच्छे से समझाता हूं। चलो, आपके पास कोई एक मटेरियल है और वो दो मटेरियल इस तरीके से बने हुए हैं। Suppose this is your material number A and this is your material number B. मैं हार्डनेस समझा रहा हूं, हार्डनेस क्या होती है आपको। मैंने कहा इस मटेरियल के अंदर जो इंटरमोलिकुलर फोर्स ऑफ अट्रैक्शन है, जिसको हम लोग कोहेजन के नाम से जानते हैं, वो सी वन है। इसके अंदर जो कोहेजन है वो सी टू है। कोहेजन का मतलब समझते हो, जो पार्टिकल आपस में चिपकते हैं, होता है ना तेरे मेरे बीच का प्यार, कोहेजन। आपस में जो पार्टिकल्स के बीच का प्यार होता है वो कोहेजन कहला रहा है ना, क्योंकि सेम पार्टिकल है। तो इसका कोहेजन सी वन, उसका कोहेजन सी टू। मैंने तुमको ये कह दिया कि भाई सी टू जो है वो सी वन से बहुत ज्यादा है, बहुत ज्यादा, इतना प्यार कि उसमें हवा भी पास नहीं कर पा रही, इतना चिपका हुआ है हवा भी पास नहीं कर पा रही। और सी वन जो है प्यार तो है, कम है थोड़ा। तो मैंने कहा अगर तुमको किसी चीज को अलग करना है तो बताओ किसको आसानी से अलग कर सकते हो।
तुमने कहा भाई आराम से मैं C2 को अलग कर सकता हूं, C1 को अलग नहीं कर पाऊं, ओ सॉरी C1 को अलग कर सकता हूं, C2 को अलग नहीं कर पाऊंगा। क्यों? अरे यार C2 के बीच में प्यार बहुत ज्यादा है ना, C2 के बीच में प्यार बहुत ज्यादा है। तुम कितने ही रहपटे मार लो, कितना ही नाखूनों से नोच लो, कितना ही पकड़ के साइड कर लो, वो पूरा का पूरा मटेरियल साइड आएगा, लेकिन उसमें से जो प्यार है ना वो कम नहीं होगा, क्योंकि पहले ही बहुत ज्यादा है। और C1 को आराम से अलग कर सकते हो। तो I can write one thing ladies and gentleman, अगर मेरी बात को समझ रहे हो कि हार्डनेस जो है वो किसका फंक्शन है, हार्डनेस किसका फंक्शन है? I will say it is the function of intermolecular force of attraction. It is the function of intermolecular force, intermolecular force of attraction. ये किसका फंक्शन है? इसका फंक्शन है। तो जितना ज्यादा फोर्स ऑफ अट्रैक्शन होगा उतना ज्यादा मटेरियल हार्ड होगा। तो मैं एक छोटा सा एग्जांपल देता हूं, सारे मैच्योर हो, हंसने की जरूरत नहीं है। जब अपनी सेटिंग से ज्यादा प्यार होता है ना, बंदा बिंदास घूमता है यार, कोई टेंशन ही नहीं है। फिर चार देख ले, छह देख ले, आठ देख ले और दस बात कर ले, कोई नहीं, I know वो मेरी है भाई, इसमें कोई दिक्कत नहीं है ना, बॉन्डिंग अच्छी है, प्यार ज्यादा है। और जब अपना सिक्का खोटा होता है ना, अपन भी सारा दिन भाई दिमाग में रहती है यार, हाय उससे बात कर रही हूँ, मोबाइल चेक करा आपने, व्हाट्सएप दिखाइयो, ये कौन है, <laughs> चाहे भाई हो लेकिन दिमाग में रहती है, क्योंकि प्यार कम है। तो जब प्यार कम होता है तो डर लगता है भाई अलग होने का, और अलग हो ही जा। जब प्यार ज्यादा होता है तो कितना ही बाहर से कुछ भी बैरियर आ जाए, लेकिन प्यार तो प्यार है, फिर अलग नहीं होती चीजें। मेरी बात को समझ रहे हो? मैं मजाक नहीं कर रहा, मैं सच बोल रहा हूं। तो वो यही तो है, जितना प्यार होगा उतना हार्ड होगा ना, फिर दुनिया की सारी ताकतों को बंदा झेल लेता है। हार्ड है, सख्त है। आपको समझ में आ गई, पक्का आ गई? चल मैं एक और प्रॉपर्टी पढ़ा रहा हूं, फिर उसके बाद दोबारा लौट कर आऊंगा इसी पे। तो मैंने तुम्हें कहा कि हार्डनेस को निकाला कैसे जाता है, ये भी देख लो एक बार, जल्दी जल्दी से लिख लो, तुम्हारे काम आ सकती है जेई के पेपर में। Hardness can be determined by, hardness can be determined by, आपका हार्डनेस किस तरीके से निकाला जा सकता है? पहला होता है आपका मोहर्स टेस्ट, और दूसरा बहुत सारे टेस्ट हैं यूं तो, दूसरे तो बहुत सारे टेस्ट है, बट मैं एक ही लिख रहा हूं जो हमारे कोर्स में है, जिसको हम लोग कहते हैं ब्रिनल हार्डनेस नंबर। वैसे तो पांच टेस्ट है, मैं आपको बता दूं, लेकिन हमारे कोर्स में दो ही है। तो ये दोनों के दोनों कोर्स में है तो, लेकिन बीएमसी में पढ़ाऊंगा जब बिल्डिंग मटेरियल होगा, अभी नहीं पढ़ा। अगली प्रॉपर्टी मेरे पास जो आती है that is known to be as toughness.
अगली प्रॉपर्टी जो मेरे पास आती है उसको मैं कहता हूं टफनेस। टफनेस क्या होता है? एक ही बात आती है, property to bear impact load. आपकी एक प्रॉपर्टी जिसकी वजह से इंपैक्ट लोड बॉडी झेल लेती है वो क्या कहलाती है? वो टफ है। इंपैक्ट का मतलब समझते हो ना, थप्पड़ मारना। एकदम आया और कोई चीज जब आके गिरती है तो थप्पड़ मारते हैं, इंपैक्ट उसको कहते हैं, ठीक है। तो इंपैक्ट झेलने की प्रॉपर्टी को टफ कहते हैं। अब समझना मेरी बात को, मैं क्या कह रहा हूं तुम्हें। मैंने कहा भाई प्रैक्टिकली सोचना, हवाबाजी की कोई बात नहीं करनी। आपके पास एक मटेरियल है, इस मटेरियल पे कोई भी इंपैक्ट लोड आ रहा है, यहां से गिर के नीचे की तरफ आ रहा है और एकदम इसके ऊपर आया और धप धप हो गया। धप होने के बाद दो मटेरियल है आपके पास, एक मटेरियल ये है और एक मटेरियल ये है। इस मटेरियल की प्रॉपर्टी है कि ये थोड़ा बहुत इधर उधर लचीलापन इसमें आ सकता है। मैंने कहा इसके अंदर लचीलापन है। अच्छा, लचीलापन का मतलब समझते हो ना, अपनी शेप को चेंज कर सकता है लोड के इन्फ्लुएंस में। और ये कैसा है, एकदम ठोस। ठोस का मतलब एज इट इज रहने वाला है, ये नहीं झुकेगा। और बहुत प्यारी बात संत कहकर गए हैं कि जो झुकता नहीं है वो टूट जाता है। होता भी यही है, लचीली डाली जो होती है, डाली को मोड़ लो तो मुड़ जाती है, और जो बिल्कुल टाइट डाली होती है ना उसको मोड़ो तो टूट जाती है। मेरी बात समझ रहे हो? तो आपने इस पे एकदम से लोड डाला और इस पे एकदम से लोड डाला, तो तुम देख रहे हो भाई जो लचीला है वो आपके लोड को आराम से झेल सकता है। ये जो है ये बियर कर सकता है आराम से, और ये जो है ये बियर नहीं कर पाएगा किसी भी हालत। मेरी बात समझ रहे हो? तो यहां से एक चीज समझ में आई तुम लोगों को कि जो बेयर कर सकता है उसको लचीला होना पड़ेगा। उम्मीद है थोड़ी बहुत दिमाग में बन रही है, और क्लियर करता हूं। आटा होता है ना, डॉ, खाने जिससे बनाते हैं रोटी, उस डॉ पे मुक्के मारना, और कितने ही मुक्के मार लो, उस डॉ में एक प्रॉपर्टी है कि वो तुम्हारे सारे के सारे मुक्के को झेल लेता है, सारे इंपैक्ट को झेल लेता है। और वही तुम्हारे पास दूसरा मटेरियल है घर की टाइल, और तुम करते हो मार्शल आर्ट्स। अब मुक्का मारना, दुम, मतलब एक बार नहीं, दूसरी बार नहीं, तीसरी बार में टाइल टूट जाएगी। तो टाइल तुम्हारे लोड को झेल नहीं पाई क्योंकि टाइल लचीली नहीं है, टाइल मुड़ नहीं पाई। तो जो जितना ज्यादा लचीला वो उतना ज्यादा तुम्हारा टफ होगा, उतना मटेरियल को झेल सकता है, ठीक है, उतना इंपैक्ट को झेल सकता है। अब यहां से मेरी बात आती है कि जो इंपैक्ट लोड तुम डाल रहे हो, ये इंपैक्ट लोड <clears throat> किस फॉर्म में जाकर मटेरियल में स्टोर होता है। अब देखो कॉमन सेंस है, आपने किसी पे मारा तो आपने अपनी एनर्जी उस पे ट्रांसफर करी है ना, अपनी एनर्जी उस मटेरियल पे ट्रांसफर करी है, ऑब्वियसली करी है। तो मारने के बाद आपकी एनर्जी मटेरियल की एनर्जी में ट्रांसफर हो जाती है और मटेरियल में स्टोर हो जाती है। तो मैंने क्या कहा, इंपैक्ट लोड आपके मटेरियल की पोटेंशियल एनर्जी के फॉर्मेट में स्टोर होता है, पोटेंशियल एनर्जी फॉर्म में जाकर स्टोर हो जाता है। ये चीज तुम लोगों को याद रखनी है, ठीक है। तो यहां से एक बात लिख सकता हूं, पहले टफनेस पढ़ा देता हूं फिर उसके बाद लिखूंगा। अब मुद्दे की बात आएगी जो मैं बताना चाह रहा था, जो मैं समझाना चाह रहा था। मैंने तुम्हें कहा कि the property which enables the material to bear impact loading और shocks is terms of strain energy. जो पहला सेंटेंस है वो बिल्कुल एज इट इज है। The amount of energy stored by the material due to impact load is determined with the help of modulus of toughness. आप लोगों का जितना एनर्जी स्टोर हो रहा है मटेरियल के अंदर, उस अमाउंट ऑफ एनर्जी को कैसे निकाला जाता है? वो निकाला जाता है आप लोगों का मॉडुलस ऑफ टफनेस के नाम से। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये आपको जेई के लिए याद रखना है, ठीक है। उसको मॉडुलस ऑफ टफनेस के नाम से जाना जाता है। आगे मैंने तुम लोगों को दो तीन चीजें और लिखवाई है, वो भी बता देता हूं, फिर उसके बाद मैं जो बताऊंगा वो नया चीज आएगा। मॉडुलस ऑफ टफनेस है क्या? सिंपल है, energy stored per unit volume in the material. आपके मटेरियल में जितनी एनर्जी स्टोर हो रही है per unit volume, that is called modulus of toughness. It is equal to stress strain curve का एरिया। सपोज आपके पास एक मटेरियल है और उस मटेरियल का आपने स्ट्रेस वर्सेस स्ट्रेन का कर्व बनाया, तो फ्रैक्चर पॉइंट तक, this is your fracture point, इस पॉइंट तक जितना भी इसका एरिया आ रहा है ना, इस एरिया का अमाउंट तुम लोगों को मॉडुलस ऑफ टफनेस बताएगा, ठीक है। कितनी एनर्जी स्टोर हो रही है वो इसके एरिया से पता लगती है। इंपॉर्टेंट फॉर जेई, न्यूमेरिकल के लिए इंपॉर्टेंट है, न्यूमेरिकल ही है। आगे आता है मॉडुलस ऑफ टफनेस का फॉर्मूला क्या बनता है आप लोगों का, ये भी आपको याद रखना है क्योंकि एग्जाम में पूछा जा सकता है। तो मॉडुलस ऑफ टफनेस का जो आपका फॉर्मूला बनता है वो होता है sigma Y plus sigma U upon two. Yield strength और अल्टीमेट स्ट्रेंथ का एवरेज। तो पेपर में कैसे लिखा होता है कई बार, ये एम्पेरिकल है, ये ना आप लोगों को याद करना है। प्रॉब्लम हो तो मेरे से पूछना, अभी ऑफलाइन कमेंट भी आप कर सकते हो वीडियो में। मैंने यहां से कहा it is defined as average of Yield strength and ultimate strength, average of yield and ultimate strength of material. ठीक है, ये बात तुमको याद रखनी है। ये मॉडुलस ऑफ टफनेस का सारा खेल समझ में आ गया। अब मैं जो बोलने जा रहा हूं उसको बताने से पहले मैं तुमसे थम्स अप चाहता हूं। चार प्रॉपर्टीज मैंने लिखवाई, डक्टिलिटी, मिलिएबिलिटी, ब्रिटलनेस, हार्डनेस और टफनेस, पांच लिखवा दी, पांचों समझ आ गई। अब जो बोलूंगा वो सारा रिलेट करना है, एक दूसरे से सब रिलेट करूंगा। अब मैं एक बार मेरे को यस और थम्स अप करो, ये क्लियर आ गया। <clears throat> आसिफ महमूद एक साल कहाँ गायब थे? <laughs> गायब तो क्या थे मतलब, अब आ गए, उसका आंसर नहीं दे तो ज्यादा अच्छा है। जल्दी से क्लियर है ना? अब आगे चलते हैं। अब मेरी बात आती है यहां से, तुमको अगर चीजें समझ में आई हो तो मैं अपनी भाषा में लिखता हूं, उसके वो आप लोग रिलेट करना, तो फिर मैं आपको दिखा भी दूंगा मैं क्या लिख कर लाया था। मैंने दो चीजें पढ़ाई कि कोई भी मटेरियल हार्डनेस कब शो करता है, जब आपस में प्यार हुआ, इकरार हुआ। यहां प्यार जाहिर करने से डर नहीं रहा, दिल खुल के दिखा रहा है, इंटरमोलिकुलर फोर्स ऑफ अट्रैक्शन, खुल के प्यार कर रहा है एकदम, दुनिया का कोई डर नहीं। और टफनेस कब शो करता है इंसान? जब उसके अंदर लचीलापन आता है। मैं लचीलेपन को एक शब्द से डिनोट करूंगा, that is known to be as flexibility. ठीक है, टफनेस जब भी आ जाती है। क्या मैं इन दोनों पॉइंट्स को मद्देनजर रखते हुए ऐसा लिख सकता हूं, जो जितना ज्यादा हार्ड होगा उसकी उतनी ज्यादा ताकत होगी रिजिड बनने की, जो जितना ताकत होगा ना हार्ड होगा, मैंने बोला प्यार जितना ज्यादा होगा हार्ड उतना ज्यादा होगा, उतना ज्यादा रिजिड रहेगा। हाँ भाई बात तो एकदम जायज आ रही है, उतना रिजिड रहेगा, और जितना ज्यादा रिजिड रहेगा उतना उसके चांस है कम झुकेगा, और जो कम झुकता है ना वो टूट जाता है। बातें समझ में आ रही है मेरी आप लोगों को? मैंने कहा वो उतना ज्यादा ब्रिटलनेस शो करेगा। ठीक इसी तरीके से जनाब मैं यहां से लिख सकता हूं जो जितना ज्यादा टफ होगा, अब फ्लेक्सिबल है ना, डायरेक्ट है, फ्लेक्सिबल का मतलब क्या होगा, उतना ज्यादा डक्टाइल होगा। ये थी वो बात जो समझाना चाह रहा था कि इसका मतलब क्या है, ये रिलेट कर दिया हमने चीजों को आपस में। ठीक है, चलो क्लियर। तो यही चीज मैं यहां पर लिख कर लाया हूं, ductility is directly proportional to toughness and brittleness is directly proportional to hardness. क्यों, क्या, कैसे, वो सारी चीज आपको समझ में आ गई।
अगली प्रॉपर्टी मेरे पास यहां पर आती है, that is known to be as elasticity. आपको पता है वैसे इसके बारे में, फिर भी मैं थोड़ी बहुत बातें आपके साथ इसके बारे में डिस्कस कर देता हूं। दो तीन चीजें नहीं पता होंगी शायद। Elasticity is actually defined as what? This is known to be as the modulus. Modulus का मतलब क्या होता है? मैग्नीट्यूड। किसी भी चीज का जब मैग्नीट्यूड लिख रहे होते हैं हम, तो उस मैग्नीट्यूड लिखने को मॉडुलस के नाम से लिखा जाता है। मॉडुलस का मतलब ही मैग्नीट्यूड होता है। The modulus of strength of material, strength of material is called elasticity. किसी भी मटेरियल की ताकत को शो करने के लिए जो मैग्नीट्यूड शो किया गया है ना, उसी मैग्नीट्यूड को कि किसी मटेरियल की कितनी ताकत है, वो इलास्टिसिटी के नाम से जानी जाती है। जनरली इलास्टिसिटी को डिनोट करने के लिए इलास्टिक मॉडुलस का सहारा लिया जाता है। इसके बारे में डिटेल में नेक्स्ट चैप्टर में पढ़ाऊंगा, लेकिन अभी थोड़ा बहुत बता देता हूं। वैसे ये मैंने कल के दिन भी आपको बता दिया था कि stress upon strain generally elastic modulus के नाम से दिखाया जाता है। अगर मैं इलास्टिक मॉडुलस की बात करूं तो मैंने एक ग्राफ बनाया और वो ग्राफ माइल्ड स्टील के लिए इस तरह का शो कर दिया। अब देखो इलास्टिसिटी जो है ना, जनरली हम इलास्टिसिटी जो है प्रोपोर्शनैलिटी लिमिट के अंदर देखते हैं। क्यों? क्योंकि हम ये मानकर चलते हैं, समझना मेरी बात को सुनना, हम हमेशा ये मानकर चलते हैं कि जब आपका मटेरियल किसी भी तरह का खिंचाव शो कर देता है तो आपके मटेरियल में फेलियर कंडीशन आ जाती है। हाँ, हम ये मानकर चलते हैं। एक एग्जांपल देता हूं, बीम है, अगर बीम पे लोड डाला और बीम थोड़ा सा डिस्प्लेस कर गया, तुम्हारी क्या हालत होगी तुम ही सोच सकते हो। इमेजिन करो <laughs> तुम बीम के ऊपर खड़े और बीम डिस्प्लेस कर गया। <laughs> तो मैंने क्या माना, टूटा तो नहीं है ना बीम, डिस्प्लेस करा है। अब तुम मानकर चल रहे हो डिस्प्लेस कर गया तो तुम्हारी क्या हालत है, तो तुम मानकर चलते हो डिस्प्लेस ना ही करे तो ज्यादा अच्छा है, इसलिए हल्की फुल्की डिस्प्लेसमेंट भी फेलियर मानी जाती है। और मेरे को यह बात पता है कि यील्डिंग पॉइंट के बाद, इधर इस पॉइंट के बाद फेलियर आता है, इस पर्टिकुलर पॉइंट के बाद, यील्डिंग पॉइंट के बाद आपका मटेरियल डिस्प्लेस होना शुरू हो जाता है, तो उसको हम क्या कहते हैं, उसको हम कहते हैं बेकार की बात, वो फेलियर कंडीशन अराइज कर रहा है। तो इसीलिए इलास्टिक मॉडुलस जब भी देखना होगा तो प्रोपोर्शनैलिटी लिमिट के अंदर ही देखते हो, ठीक है। क्यों देखते हैं पता लगा ना। तो अगर मैं बात करता हूं कि इलास्टिक मॉडुलस को डिफाइन कैसे करना है यहां पर, तो होता क्या है, अभी मैंने बताया स्ट्रेस अपॉन स्ट्रेन। क्या मैं लिख सकता हूं इस पर्टिकुलर ट्रायंगल के अंदर, मान लो ये थीटा है, तो मैं ऐसा लिख सकता हूं tan theta is equal to sigma upon E, sigma upon epsilon. और ये sigma upon epsilon stress upon strain क्या है? इलास्टिक मॉडुलस है। तो I can write it as ना slope of stress versus strain graph is elastic modulus. Stress versus strain graph का जो स्लोप होता है उसको इलास्टिक मॉडुलस के नाम से जाना जाता है। छोटी सी बात मैंने आप लोगों के साथ अभी डिस्कस करी, ठीक है। आगे यहां पर मेरी आगे बात आती है कि <coughs> इलास्टिक मॉडुलस स्ट्रेंथ कैसे बताता है। आप अगर ग्राफ को देखते हैं, सपोज मैं आपको ऐसे समझाता हूं, आपके पास दो ग्राफ हैं और एक ग्राफ ऐसे है और एक ग्राफ ऐसे है। इन दोनों में से आपको पता है कि इसका स्लोप है थीटा वन और इसका है थीटा टू, तो मैं कह सकता हूं कि theta two greater than theta one, तो जाहिर तौर पे elastic modulus of two will be greater than one होने वाला है if this is strain and this is sigma. कोई दिक्कत तो नहीं है, बच्चों वाली बात है। तो मेरे को देखना है ये है क्या। मैंने कहा अगर मैं इतने स्ट्रेन की बात करता हूं तो देखो छोटे से अमाउंट ऑफ स्ट्रेस पर ही इतना बॉडी स्ट्रेन शो कर रहा है, यानी मैंने थोड़ा बहुत ही खींचा था और वो बॉडी ज्यादा खींच गई, यही तो हो रहा है। तो उसको मैंने क्या कहा, मैंने कहा इलास्टिक मॉडुलस है, छोटी सी बात है। और अगर मैं कह दूं देखो कि यहां पर थोड़ा सा ही स्ट्रेन पैदा कर रहा हूं, लेकिन जोर कितना लगाना पड़ रहा है, ताकत कितनी लगानी पड़ रही है, इतनी। ये क्या है? अरे ताकतवर है ना, जब भी तो इतना जोर लगा रहा हूं तो जाके थोड़ा सा खींच रहा है। तो स्लोप इसका ज्यादा है, मतलब ताकतवर है, और इलास्टिक मॉडुलस भी इसका ज्यादा है। प्रैक्टिकली हमने इसको सोचा। अब इसी के साथ एक और चीज आती है जिसको हम लोग कहते हैं रेजिलेंस। रेजिलेंस क्या होता है, एक इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी है, छोटी सी बात आपके साथ डिस्कस कर देता हूं ताकि आपको चीजें क्लियर होती चली जाएंगी। Resilience is defined as, ladies and gentlemen, the amount of stored energy per unit volume in the material. Toughness में पढ़ा है मैंने, मॉडुलस ऑफ टफनेस। तो क्या होता है कि when the load is being applied, when load is being applied and released, जब बॉडी के ऊपर लोड लगाया जाता है और रिलीज किया जाता है, then body, then body gains and release strain energy. तो वो बॉडी अपने आप में स्ट्रेन एनर्जी को गेन भी करती है और रिलीज भी करती है। उसी प्रॉपर्टी को हम लोग क्या नाम देते हैं? उसी प्रॉपर्टी को हम लोग कहते हैं रेजिलेंस। ठीक है, उसी प्रॉपर्टी को हम लोग रेजिलेंस के नाम से जानते हैं।
अब इसी के तहत मेरे पास एक और छोटा सा टर्म आता है, that is called modulus of resilience. देखो मैंने अभी आप लोगों को थोड़ी देर पहले बताया कि don't need to mug up any kind of thing, ताकि आप लोगों को चीजें समझ में आती रहे और आप चीजों को समझकर भी चलते रहें। तो भाई रटना नहीं, रेजिलेंस है क्या? स्ट्रेन एनर्जी का लेना और छोड़ना, लेना छोड़ना, लेना छोड़ना, टफनेस से रिलेट कर रहा हूं। मॉडुलस की मैं बात करूं तो मॉडुलस का मतलब होता क्या है? मैग्नीट्यूड। मैंने अभी थोड़ी देर पहले बताया। तो मैं यहां से लिख सकता हूं मॉडुलस ऑफ रेजिलेंस को अगर डिफाइन करना हो then how will you going to define it. Modulus of resilience क्या हुआ? Maximum strain energy stored per unit volume, खत्म। Strain energy per unit volume. अरे आ, ये तो कुछ सुना सुना ऐसा लग रहा है, ऐसा लग रहा है ना जाने क्यों अभी थोड़ी देर पहले सुना है। हाँ भाई, मॉडुलस ऑफ टफनेस सुना है ना, मॉडुलस ऑफ टफनेस सुना है ना, वही तो है ये। हाँ, तो I will say that it is nothing just a modulus of toughness, एक ही बात है, अलग नहीं है। मैं एक चीज तो कह सकता हूं, जितना ज्यादा आपका मटेरियल का टफनेस होगा उतना ज्यादा का मटेरियल का रेजिलेंस भी होगा। Are you getting my point ladies and gentleman? That is very important. जितना टफनेस होगा उतना रेजिलेंस भी होगा। अच्छा, तो सर इसका मतलब तो ये हुआ कि मॉडुलस ऑफ रेजिलेंस को निकालेंगे कैसे? मैंने यहां पर कहा इसको निकालने का तरीका तो एक ही हुआ, area of stress strain curve. अरे वाह, क्योंकि एमओटी निकालने का तरीका वही है, है ना। तो मैंने अभी अभी क्या बोला, ध्यान से सुनना, देखो फॉर्मूला बना रहा हूं मैं तुम्हारे लिए, रटना मत। मैंने क्या बोला, stress strain curve कहां तक देखा जाता है? इलास्टिसिटी तक। उसके बाद तो फेलियर कंडीशन आ जाती है। तो मैंने इलास्टिक लिमिट तक एक कर्व बना दिया, सीधी लाइन जाती है ना, जाती है। अब इस कर्व का जो भी एरिया होगा वो एरिया तुम लोगों को क्या बताएगा? वो ही तो तुमको मॉडुलस ऑफ रेजिलेंस बताएगा, वो ही तो एमओआर बताएगा, मॉडुलस ऑफ रेजिलेंस। हाँ, और बताओ ट्रायंगल का एरिया कैसे निकलता है? आपने का मॉडुलस ऑफ रेजिलेंस का फॉर्मूला हो गया half into sigma into epsilon, half into base into height, formula है, मैं कुछ नहीं कर रहा। समझ आया कि नहीं आया? तो है क्या maximum strain energy per unit volume stored in the material is called modulus of resilience, और वो निकलता इस फॉर्मूले से है। ये भाई स्क्रीनशॉट ले लेना, इंपॉर्टेंट है।
You can write it as modulus of resilience is what? Strain energy per unit volume. Strain energy को यू से दिखते हैं, वी को वॉल्यूम से दिखाया मैंने। This is called strain energy, this is called volume, is equal to half sigma epsilon. क्या मैं लिख सकता हूं half sigma epsilon into V is called U? एक फॉर्मूला है, वो याद करना है आपको। और आपको भी पता है कि sigma is equal to epsilon into E होता है। उठा के यहां रख दो, आप लिख सकते हैं epsilon into E into epsilon into V, यानी आपके पास फॉर्मूला क्या आ रहा है यहां से, half epsilon square into V. एक और फॉर्मूला। तो strain energy stored in the material is given by this kind of formula. Formula एक ही काम का है, वो ये, बाकी तो मॉडिफाइड कर रखे हैं, वो आप खुद भी कर सकते हैं, ठीक है। चार, ये चीजें भी आपको समझ में आ गई। इसके बाद एक और टर्म आती है, वो बहुत इंपॉर्टेंट है, फिर एक और बताऊंगा, लेकिन उससे पहले छोटी सी चीज आप लोगों को डिस्कस करना चाहता हूं मैं कि आप लोगों के लिए Shreshth क्लासेस के ऐप पर बहुत सारी चीजें अवेलेबल हैं बहुत कम प्राइस में। तो वो जो प्राइस है आप लोगों के लिए एक बार मैं दिखाना चाहता हूं। जब आप Shreshth क्लासेस के ऐप को इंस्टॉल करेंगे मोबाइल के अंदर, तो वहां पे नीचे सेक्शन मिलेगा स्टोर। स्टोर में आप जाएंगे तो आपको दिखेगा कि इरिगेशन का कंप्लीट कोर्स तीन सौ रुपये में अवेलेबल है। आपके बाद कंसोलिडेटेड कंसेप्ट ये अभी आउट ऑफ स्टॉक है। इक्यावन रुपए में वन लाइनर की सॉफ्ट कॉपी अवेलेबल है, पूरी वन लाइनर सिर्फ फिफ्टी वन रुपीज में अवेलेबल है। All India JEE civil engineering course जिसकी ओरिजिनल कॉस्ट ट्वेंटी एट हंड्रेड है, वो अभी इस हफ्ते के लिए टू थाउजेंड रुपीज में आपको मिल रहा है, जिसमें आप लोगों को सब कुछ मिलेगा, free notes, PDF, test series सब मिलेगा। और आप लोगों को कोड यूज करना है, जब आप कोर्स लें तो आप लोगों को कोड यूज करना है Baisakhi, B A I S H A K I, Baisakhi code use करेंगे तो आप लोगों को आठ सौ रुपए का ऑफ मिलेगा, फ्लैट एट हंड्रेड रुपीज का डिस्काउंट है, सिर्फ एक हफ्ते के लिए वैलिड है। उसके बाद आप देखेंगे तो फिफ्टी वन रुपीज में ही आप लोगों के लिए छह सौ Civil Engineering के मिक्स क्वेश्चन रखे हैं मैंने। हाँ, सिक्स हंड्रेड Civil Engineering के मिक्स क्वेश्चन रखे हैं, तो आप लोग देख सकते हैं, अच्छा है और फुल डिटेल सॉल्यूशन है उसमें आप लोगों के लिए अवेलेबल, तो आप इसको भी ले सकते हैं, आपकी मर्जी है, आप जिसको भी लेना चाहें। तो काफी सारी चीजें तुम्हारे पास अवेलेबल हैं और फ्री कंटेंट भी अवेलेबल है। फ्री कंटेंट कैसे मिलेगा तुम लोगों को वो भी सुन लो। फ्री कंटेंट आप लोगों को मिलेगा ऐप के अंदर। जब आप ऐप को डाउनलोड करेंगे तो किनारे पे तुम लोगों को तीन डॉट मिलते हैं, मेन्यू ऑप्शन इस तरीके से।
मेन्यू ऑप्शन पे क्लिक करना तो आपको यहां मिलेगा स्टडी मटेरियल का ऑप्शन। स्टडी मटेरियल के ऑप्शन पे क्लिक करोगे तो वही तुम लोगों को दिख जाएगा strength of material free notes का एक फोल्डर, उसके अंदर मैंने सारी चीजें डाल रखी है, ठीक है। तो I am providing you the best content as well as free और पेड, दोनों चांसेस है आपके पास, आप दोनों मोड में जैसे भी अवेलेबल हो ले सकते हैं। और अभी इस हफ्ते के लिए तो आप लोगों को आठ सौ रुपए का डिस्काउंट मिल रहा है Shreshth क्लासेस के ऐप पर। कोर्स का लिंक डिस्क्रिप्शन में, आप वहां से भी ले सकते हैं, ठीक है। चलो आगे चलने से पहले एक बार मेरे को थम्स अप करेंगे। यहां तक आपको हर चीज क्लियर है? जल्दी से, यहां तक आपको सब कुछ क्लियर है? एक दो चीज और बढ़ानी है अभी, जल्दी मेरे को बताएंगे। और वीडियो पसंद आए ना तो लाइक करना और शेयर भी कर देना दोस्तों को, ताकि उनको भी अच्छा कंटेंट मिले और वो भी पढ़ाई अच्छे से कर सके, ठीक है। चलो तो अभी मेरी बात आती है यहाँ पर कि हम लोग क्या पढ़ रहे थे। हम लोगों ने रेजिलेंस के बारे में चीजों को अच्छे से देखा था, रेजिलेंस क्या होती है वो भी समझ लिया था। इसके बाद एक टर्म मेरे पास आती है जिसको मैं कहता हूँ प्रूफ स्ट्रेस। ये क्या होता है, इसको क्लियर करो। ये बहुत सारे बच्चों को पता ही नहीं होता कि प्रूफ स्ट्रेस क्या होता है। Now ladies and gentleman, what is proof stress? हमारे पास बहुत सारे ऐसे मटेरियल हैं जिन मटेरियल में आप लोगों को यील्डिंग पॉइंट ढंग से नहीं पता होता या डिजाइन स्ट्रेस नहीं पता होता। देर आर मैनी मटेरियल जिनका डिजाइन स्ट्रेस आप लोगों को पता नहीं होता, तो उनका डिजाइन स्ट्रेस जब पता ही नहीं है तो आप उसको किसी भी तरह के मटेरियल में यूज नहीं कर पाओगे। सो इन दैट केसेस आप क्या करते हो, डिजाइन स्ट्रेस आपको निकालना पड़ता है। आप क्या मानकर चलते हो फिर कि आपकी बॉडी के अंदर जो परमानेंट स्ट्रेन आएगा, आपकी बॉडी के अंदर जहां से परमानेंट स्ट्रेन होगा, आप डिजाइन स्ट्रेंथ क्या लेकर चलोगे? आप डिजाइन स्ट्रेंथ जनरली यील्डिंग के बाद लेकर चलोगे ना, कि यील्डिंग जो है उसके बाद हो रही है, यानी उतने को डिजाइन स्ट्रेस ले लेता हूं। तो डिजाइन स्ट्रेस नहीं पता अभी जब आपको, तो आप क्या करते हो, अपनी तरफ से परमानेंट स्ट्रेन मानकर चलते हो पॉइंट टू परसेंट। एक्सपीरियंस के बिहाफ पर यह वैल्यू ली गई है, क्यों क्या कैसे ये किसी को नहीं पता, बस इतना है। आरसीसी में भी इतना ही है और यहां भी इतना ही है। तो आप इस पर्टिकुलर अमाउंट ऑफ स्ट्रेन से एक पैरेलल लाइन खींचते हो और वो पैरेलल लाइन जो है आप अपने इलास्टिक प्रोपोर्शनैलिटी लाइन के ठीक पैरेलल करते हो। पॉइंट टू परसेंट स्ट्रेन से इस लाइन के पैरेलल एक लाइन खींचते हो और जहां पर आप लोगों की ये लाइन काटती है उस पर्टिकुलर अमाउंट ऑफ स्ट्रेस को प्रूफ स्ट्रेस के नाम से जाना जाता है। तो प्रूफ स्ट्रेस क्या है? It is a design stress. ये क्या है? ये एक डिजाइन स्ट्रेस है अननोन मेटल्स का, जिनका डिजाइन स्ट्रेस पता नहीं होता। ऑफसेट मेथड के थ्रू आप इसकी वैल्यू को निकालते हैं। ऑफसेट क्या है? ऑफसेट कहलाता है ये जो पैरेलल है ना, ये पैरेलल लाइन खींचने के तरीके को ही ऑफसेट मेथड का नाम दिया गया है। एक अच्छा पॉइंट है, याद रखना, ठीक है। चल आगे मेरी बात आती है, यहां से छोटी सी बात और बता देता हूं फिर चलूंगा मैं, कि आप लोगों के, या कल बता दूं, कल ही करा दूं, है ना, चलो अभी बहुत करते हैं इतना ही। और Vimal Rawat thank you. If you like this video, please press this button and uh, share to the maximum students so that they can benefit of this particular content. और कल हमारा पहला टॉपिक क्या रहने वाला है, पहले तो कर्व पढ़ाऊंगा कुछ, फिर फेलियर कंडीशंस के बारे में पढ़ाऊंगा, और कुछ क्वेश्चन मैं लेकर आया था आप लोगों के लिए, लेकिन टाइम के अभाव में आकर मैं क्वेश्चन आप लोगों को करा नहीं पाया, तो कल मैं आप लोगों को ये सारे क्वेश्चन भी करवा दूंगा, ठीक है। अभी चलता हूँ, शेयर जरूर करना। सर आप इसी टाइम रेगुलर क्लास होगी क्या सोम की? देखो विद्युत बंसल क्या है ना, टाइम का भी फिक्स नहीं है, बट कल तो मैं छः बजे ही लूंगा, कल तो छः बजे ही लूंगा, बट टाइम अभी फिक्स नहीं है, सोलह सत्रह तारीख के बाद टाइम फिक्स करूंगा, ठीक है। कल छः बजे होगी ये पक्का है। तो बच्चों को भी बता देना, अपने दोस्तों को भी, नया चैनल खोला है ना, चाहता हूँ कि जो कंटेंट मैं दे रहा हूँ और जिस एनर्जी के साथ मैं पढ़ा रहा हूँ बच्चों तक पहुंचे, और वो तुम ही कर सकते हो, मैं नहीं कर पाऊंगा, क्योंकि मेरा काम तो पढ़ाना और चीजों को बताना है, बच्चों तक पहुंचाना, अपने साथी को बताना, वो तुम्हारा काम है, ठीक है। तो अभी चलता हूँ, thank you for continuously watching me. जय हिंद जय भारत। नितेश कुछ पूछना चाहते हैं? ये कल ही बता दूंगा ना, अभी टाइम नहीं है ना, सात बजे तक क्लास होती है, फिर ज़्यादा लंबी करके बेनिफिट नहीं है, ठीक है। और तुम लोगों को फ्री वन लाइनर तो चाहिए नहीं थी, तो आज बच्चों को पता भी नहीं था कि छः बजे क्लास है, कोई तुम्हारे संपर्क में हो तो बता देना कि छः बजे ही क्लास थी, और कल भी छः बजे क्लास होगी, ठीक है। बाय। <clears throat> ओके।